जय हिंद और नमस्कार महत्वाकांक्षी छात्र एवं अन्य दर्शकगण, ग्रोथ माउंट UPSC के संधि सेवा एवं अन्य प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण ऐसे संशोधित संपादकीय विश्लेषण के आज के यानी 27 जुलाई 2021 के इस सत्र में मैं ध्रुव जानी आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज से यानी कि 27 जुलाई से जो आप देख रहे हैं कि जो संशोधित संपादकीय विश्लेषण के जो सत्र है उनका जो स्वभाव यहाँ अब बदल रहा है, इसका नया अवतार आ गया है। जैसे आप देख रहे हैं कि अब से आज से हम लोग जो महत्वपूर्ण एडिटोरियल्स जो छपे होंगे अलग-अलग न्यूज़पेपर्स में से, चाहे वो The Hindu हो, चाहे वो टाइम्स ऑफ इंडिया हो, चाहे वो इंडियन एक्सप्रेस हो, उनका एक संयुक्त रूप से यहाँ हम लोग डिस्कशन करेंगे। एक संयुक्त सेशन में ही डिस्कशन किया जाएगा। साथ ही में यहाँ समय भी बदला है। जैसा आप देख रहे हैं कि प्रतिदिन जो सबसे प्रथम सत्र हमारा 8 बजे जो प्रदर्शित होता था, 8 बजे प्रीमियर होता था, वो 8 के बदले अब एक घंटा पहले यानी कि 7 बजे प्रतिदिन यहाँ ब्रॉडकास्ट या प्रीमियर किया जाएगा। प्लस जैसे आपको मैंने बताया कि सारी चीज़ें हम लोग यहाँ एक ही कंबाइंड सेशन में देखने का प्रयास करेंगे, चाहे मुद्दा कोई भी हो, मगर यहाँ हमारी चर्चा जो है वो कंबाइंड रहेगी। प्लस स्मार्ट आर्ट की, अ, जो है मदद से हम लोग यहाँ अब हमारी जो चर्चा है वो करने का प्रयास करेंगे। सारी चीज़ें मैं यहाँ आपके सामने तैयार लेकर आऊँगा और यहाँ हम लोग एक ब्रीफ डिस्कशन के तहत चीज़ों को समझेंगे ताकि हमारा समय बर्बाद ना हो और चीज़ों को प्रिसाइसली अच्छी तरीके से सीखा जा सके। तो शुरू करेंगे आज की बात। पहले कवर को एनालिसिस कर लेते हैं क्योंकि आज जो नया दिन है इस पहले कवर के साथ। देखिए रिसर्च editorialanalysis, जिनमें तीन बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम है Ramappa temple listed as thirty ninth World Heritage Site, जो न्यूज़ आपने भी सुना होगा। यहाँ से जो परीक्षा संबंधी चीज़ें हैं उसको हम लोग देखने का, समझने का प्रयास करेंगे। दूसरा बिंदु कहता है कि draft Emigration Bill 2021, draft Emigration Bill यानी कि जो यहाँ से बाहर जाने वाले जो हमारे वर्कर्स है, जो लेबर्स है, उनको ये रिलेट करता है। तो देखेंगे ये ड्राफ्ट में कौन-कौन सी, अ, जो है प्रावधान है, कौन-कौन सी चीज़ें हैं। और आखिरी में जो ecologicalimbalance जो हमें देखने को मिला हिमाचल में, जैसे हमने देखा कि एक पुल जो है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में वो टूट पड़ा, लैंडस्लाइड भारे, अ, जो है बरसात की वजह से, भारी बारिश की वजह से, I am sorry. तो यह जो ecologicalimbalance है इसका क्या रिपरकशंस है, साथ ही में यह ecologicalimbalance का क्या कारण है, इन सारी चीज़ों पर हम लोग आज यहाँ चर्चा करेंगे। जैसे आपको मालूम है हमारी चर्चा बाइलिंगुअल रहेगी, जिनमें जो चीज़ें जो यहाँ लिखित है वो इंग्लिश में रहेगी, मगर हमारा जो कन्वर्सेशन है वो रहेगा हिंदी में, ताकि सारे अभ्यर्थियों तक हमारी जो यह चीज़ें हैं, हमारा जो कंटेंट है वो पहुँच सके, उनको फ़ायदा मिल सके। It is useful for every competitive exam, ठीक है। और उसके बा-, साथ जो यहाँ आपको, अ, सिंबल्स दिख रहे हैं हमारे न्यूज़पेपर ऑफ रेफरेंस में से, तो जिन जिन न्यूज़पेपर्स का यहाँ लेख लेंगे उनका सिंबल यहाँ लगेगा। तो आपको कवर से ही मालूम पड़ेगा कि आज सपोज आज हिंदू और टाइम्स ऑफ इंडिया है, इंडियन एक्सप्रेस नहीं है, कल को इंडियन एक्सप्रेस होगा, टाइम्स ऑफ इंडिया होगा, हिंदू नहीं होगा, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हमने यहाँ यह सेटअप करने का प्रयास किया है। तो देखेंगे, पूरी चर्चा हमारी शुरू करेंगे। सबसे प्रथम बिंदु आज का है Ramappa temple listed as thirty ninth UNESCO site. देखिए यह उसका दृश्य है, बहुत ही जो है प्राचीन मंदिर है और मध्यकालीन मंदिर इसे हम लोग कह सकते हैं। We will be discussing the entire subject, the entire lecture in some points which are why news. सबसे प्रथम तो ये न्यूज़ में क्यों है, फिर अबाउट Ramappa Temple, इसके बारे में देखने का प्रयास करेंगे, जो परीक्षा लक्ष्य माहिती है उसको देखेंगे, टेम्पल आर्किटेक्चर जो बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है हमारे कल्चर की दृष्टि से, उसको देखने का प्रयास करेंगे, और सैंड बॉक्स टेक्निक जो कि इस मंदिर के निर्माण में, इस मंदिर का ये जो नींव है उसके निर्माण में ये लागू है, तो ये टेक्निक क्या है उसको भी टेक्निकली समझने का प्रयास करेंगे। रही बात एग्जाम रिलेवेंस की, तो we can relate this particular topic with GS paper 1, जिसमें कल्चर है और साथ में कल्चर के साथ यहाँ थोड़ी बहुत हिस्ट्री भी हमें जानने को मिलेगी, क्योंकि अगर देखें यह मंदिर का निर्माण तो हमें हिस्ट्री में झांकना पड़ेगा। तो कुल मिला के कल्चर और हिस्ट्री संबंधी ये आज का महत्वपूर्ण पहला टॉपिक है जिसको हम लोग ये क्लासिफिकेशन के तहत देखेंगे, जिनमें से सबसे प्रथम हमें देखना है वाई न्यूज। दो बिंदु है, सबसे प्रथम देखेंगे UNESCO declared Ramappa temple as World Heritage Site and it is thirty ninth. देखिए यूनेस्को हमें सबको मालूम है कि यह एक यूएन की एक प्रमुख संस्था है जो अपने आप में एजुकेशन के क्षेत्र में, कल्चर के जो है क्षेत्र में, सोशल के सोसाइटी के क्षेत्र में ये कार्य करती है और इनके द्वारा ही पूरे विश्व में जो भव्य प्राचीन विरासत वाले स्थल है उनको ये World Heritage Site यानी कि डब्ल्यू एच एस की श्रेणी में रखता है, जिससे इन जो स्थापत्यों का, इन मॉन्यूमेंट्स का महत्व अधिक गुना बढ़ जाता है। साथ ही में यहाँ से सरकारों की जिम्मेदारी भी बढ़ती है, चाहे वो राज्य हो चाहे वो केंद्र हो, क्योंकि अब उनको भी इस पर्टिकुलर स्थल को, इस पर्टिकुलर साइट को जो है ज़्यादा संरक्षित रखना होगा। तो इस तरीके से ये अपने आप में कल्चर को, वो हमारी जो नेस्त नाबूद हो रही जो विरासत है, जो हमारी संस्कृति है, उसको बचाने के लिए यूनेस्को जो है वो वर्ल्ड वाइड ऐसी साइट्स का, ऐसी साइट्स को आइडेंटिफाई करता है और उन्हें इस लिस्ट में या इस सूची में रखता है। अगर वर्ल्ड की बात करें तो सबसे ज़्यादा जो हेरिटेज साइट है वो है फ्रांस में, ठीक है। भारत का नंबर बहुत ही ज़्यादा पीछे है, मगर ओवरऑल देखें तो थर्टी नाइन्थ साइट जो कि भारत की रही है, जिसे Ramappa Temple या रुद्रेश्वर टेम्पल भी कहा जाता है, देखेंगे उसके बारे में और आगे जो परीक्षा लक्ष्य पहलू है उनको भी समझने का प्रयास करेंगे। अगर दूसरा बिंदु देखें तो वो कहता है कि UNESCO declared it in its forty fourth session. Yes, यह चौवालीसवां सत्र था यूनेस्को का जिसमें यह टेम्पल को उन्होंने डिक्लेयर किया as a World Heritage Site, और ये सत्र ऑनलाइन रहा था कोरोना महामारी को ध्यान में रखते हुए। और साथ ही में ये चीन के फुजो जो सिटी है चीन का, इसमें यह आयोजित हुआ था। तो ये सारी कुछ इसकी फंडामेंटल बेसिक माहिती है। अब उसके बारे, उसके बाद देखें तो अबाउट Ramappa Temple में देखना है। देखिए ये Ramappa Temple की इमेज है जो आपको दृश्यमान है, एक फाउंडेशन के ऊपर बना ये मंदिर है। देखेंगे चार बिंदु है, एक के बाद एक को समझेंगे। मंदिर की, आ, मंदिर की जो संबंधी जो चीजें हैं जो मैं समझनी है उसको भी देखते चलेंगे। सबसे प्रथम it was built, it was built by general Recherla Rudra. General Recherla Rudra के द्वारा यह मंदिर बनाया गया था, जो कि काकतीय एम्पायर के गणपति देवा नामक राजा का सेनापति था। उनके द्वारा यह मंदिर बनाया गया था। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, राजा कौन सी डायनेस्टी का था वो भी इंपॉर्टेंट है, राजा का नाम इंपॉर्टेंट है, और राजा का जो सेनापति है जिसके द्वारा मंदिर का निर्माण हुआ वो सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। और कब बना ये भी महत्वपूर्ण है, 1213 एडी में, यानी कि थर्टींथ सेंचुरी। ठीक है, तो ये मिडिवल काल या मिडिवल पीरियड कह सकते हैं। अब दूसरा बिंदु देखें तो उसके तहत हमें देखना है कि यहाँ जो मेन डेटी है वो डेटी है रामलिंगेश्वर स्वामी। ठीक है, राम, रामलिंगेश्वरा स्वामी जो अपने आप में लॉर्ड शिवा का, भगवान शिव का, महादेव का एक अवतार है, और उसे ही यहाँ मेन डेटी की तरह यानी कि एक प्रमुख देवता की तरह पूजा जाता है। तो अपने आप में यह मंदिर अगर पूछा जाए तो यह मंदिर लॉर्ड शिवा को डेडिकेटेड है, ये यहाँ से हम लोग जान सकते हैं। फिर आगे देखें तो तीसरा बिंदु कहता है कि also known as Ramappa temple. Yes, इसे Ramappa Temple भी कहते हैं, कहीं कहीं इसे रुद्रेश्वरा टेम्पल भी कहते हैं। रुद्रेश्वरा टेम्पल, वैसे इसका नाम रुद्रेश्वरा टेम्पल है, मगर रामप्पा क्यों कहा जाता है? तो रामप्पा इसका एक स्थपति था, एक स्कल्प्टर था, जिसने इस मंदिर के निर्माण में तकरीबन 40 वर्ष कार्य किया। तो उसी को जो है एक प्रकार से ट्रिब्यूट देने के लिए, एक प्रकार से श्रद्धांजलि देने के लिए उसको नाम, उसके नाम को ही मंदिर के नाम के साथ जोड़ा दिया, और आज रामप्पा के नाम से हम लोग इसे जानते हैं। तो ही वॉज ए स्कल्प्टर। ये भी एक प्रश्न है जो कहीं ना कहीं पूछा जाए। फिर उसके बाद जो आखिरी बिंदु है वो कहता है कि European merchants and travellers mesmerised beauty of the temple. वे मंत्रमुग्ध थे इस मंदिर की भव्यता से जब वे आते थे यहाँ। ये बात है मध्यकाल की, जब उन्होंने भारत का रूट शोधा, भारत का जो रास्ता है जब उन्होंने शोधा, फिर बाद में वहाँ के टूरिस्ट, वहाँ के ट्रैवलर्स, वहाँ के जो व्यापारी थे वे लोग भारत फ्रिक्वेंटली आते थे। तो इस दरमियान वे लोग यहाँ इस मंदिर को विजिट करते थे, जो है मंदिर की यात्रा करते थे और इसकी भव्यता का जो है आनंद लेते थे। और इनमें से एक ट्रैवलर ने तो यहाँ तक भी कह दिया कि भाई यह जो मंदिर है, रुद्रेश्वर मंदिर है, it is a brightest star in the galaxy of medieval temples of Deccan. यानी कि जो दक्षिण है, दक्षिण में जो मध्यकालीन मंदिर है, जो मंदिर मध्यकालीन मंदिर स्थापत्य है उसका सबसे चमकता जो अगर कोई सितारा है, कोई तारा है, तो वो है रुद्रेश्वर मंदिर, और ये तेलंगाना स्थित है। ठीक है, तो ये चीजें जो है वो हम यहाँ से थोड़ी समझ सकते हैं और हमारी परीक्षाओं में इनका जो रेफरेंस है वो भी हम लोग ले सकते हैं। फिर उसके बाद देखें तो टेम्पल आर्किटेक्चर देखना है कि कैसे यह जो मंदिर है उसका जो स्थापत्य है वो कैसे उसकी रचना की गई। फिर से तीन चार बिंदु है जिसके तहत हम लोग देखते चलेंगे पूरी स्टोरी। सबसे प्रथम the temple stands on six six feet shaped platform, star shaped platform, I am sorry, छह फुट ऊंचाई वाला एक स्टार आकार का यानी कि एक सितारे के आकार का एक प्लेटफॉर्म बनाया गया, उसके ऊपर मंदिर का निर्माण किया गया। साथ ही में यह मंदिर के अगर निर्माण की शैली की बात करें, निर्माण शैली की, तो वो हमें बेसर शैली देखने को मिलेगी। ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, बेसर शैली। फिर आगे देखें तो इसकी दीवारें, इसके स्तंभ, इसकी छत, ये सारी चीजें बहुत ही अच्छी, बहुत ही अलंकृत है, यानी कि इनके ऊपर कार्विंग्स की गई है और बहुत ही वो डिजाइंड है, माइन्यूट है। फिर उसके बाद फाउंडेशन की बात करें तो it is built with sand box technique. Yes, ये एक नया शब्द है सैंड बॉक्स टेक्निक, जो अपने आप में प्रिलिमिनरी पॉइंट ऑफ व्यू से तो महत्वपूर्ण है ही है, मगर मुख्य परीक्षा वो हमारे इंटरव्यू के लिए भी महत्वपूर्ण है, जिसको हम लोग आगे देखेंगे टेक्निकली। इसका फ्लोरिंग की बात करें तो फ्लोरिंग पूरा ग्रेनाइट है, और इसके स्तंभ की बात करें तो ये स्तंभ सारे बसाल्ट रॉक से बनाए गए हैं। तो ये कुछ इसकी संरचना की टेक्निकल बातें थी। उसके बाद देखें तो lower part of the temple is built by red sandstone, यानी कि जो लाल रेत है उसके द्वारा मंदिर का जो निचला भाग है वो बनाया गया है। वहीं जो मंदिर का जो प्रवेश द्वार है जिसे व्हाइट गोपुरम कहते हैं, ये बहुत ही हल्की फुल्की ईंटों से द्वारा बनाया गया है, जो ईंटें अपने आप में पानी के ऊपर तैर सकती है। ठीक है, तो ये कुछ इसकी जो है संरचना की बात है, किससे मंदिर बनाया गया, कौन सा भाग किससे बना। उसके बाद अगर आगे देखें तो inscription dates temple to 1135 Shaka Samvat, यानी कि शक संवत 1135 के वर्ष में ये मंदिर बना था और माह महीना का ये आठवां दिन था। प्लस अगर इसे ग्रेगोरियन कैलेंडर के दृष्टि से देखें तो ये 1214 में 12 जनवरी को इसका निर्माण जो है वो समाप्त हुआ था, ऐसा हमें उल्लेख मिलता है यहाँ जो हमें शिलालेख मिलते हैं उनमें से। ठीक है, तो ये कुछ मंदिर के बारे में कुछ अनजानी बातें थी, कुछ टेक्निकल बातें थी जो हमें हमारी परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण साबित हो सकती है। फिर उसके बाद देखें तो देखिए यह सैंड बॉक्स टेक्निक है और यह टेक्निकल चीज है और अपने आप में एक प्रकार से जो सिस्मिक प्रूफ कंस्ट्रक्शन है, यानी कि जो अर्थक्वेक प्रूफ कंस्ट्रक्शन है उसके साथ रिलेट करती है। देखेंगे, देखिए यहाँ एक पीट बनाया गया होता है और यह पीट जो होता है वो फाउंडेशन के लिए होता है।
आपने भी कहीं जगह देखा होगा जहाँ कंस्ट्रक्शन चल रहा है, अगर वहाँ नींव बनानी, नींव रखनी है तो नींव के लिए एक थोड़ा जो है एक गड्ढा खोदा जाता है, फिर उसको भर दिया जाता है किन किन चीज़ों से। It is filled with the mixture of sand, यानी कि, अ, रेत है, लाइम है, नींबू है, जगरी है और ब्लैक मायरोबैलन फ्रूट है जिसे कराकया कहते हैं। ठीक है, ये इसकी इमेज है, प्रतीकात्मक इमेज है जिसे ब्लैक मायरोबैलन फ्रूट कहते हैं। तो इन तीनों का मिक्सचर यह, अ, जो पिट है उसमें डाला जाता है, यह पिट पूरा का पूरा इस मिक्सचर से भरा जाता है। अब यह कैसे काम करेगा, देखिए foundation acts as a cushion, यानी कि एक प्रकार से कुशन, एक प्रकार से बफर की तरह काम करेगा in the case of earthquake. और जो अर्थक्वेक के जो वेव्स है, ठीक है, जो वेव्स यहाँ से आ रहे हैं वो सीधे अंदर उतर जाएँगे और इनकी जो शक्ति है वो यहीं इस मिक्सचर से ही समाप्त हो जाएगी, इस मिक्सचर में ही समाप्त हो जाएगी। ठीक है, तो इनके द्वारा मंदिर को या पूरे स्थापत्य को नुकसान होने की संभावना नहीं होत है। तो यहाँ से ये भी हम लोग कह सकते हैं कि इतने साल पहले आप हमारी इंजीनियरिंग स्किल्स देखिए, आर्किटेक्चरल स्किल्स देखिए कि तब हमने सिस्मिक प्रूफ कंस्ट्रक्शन बनाया था in a medieval period and it was a very starting of medieval period, यानी कि तेरहवीं सदी की अब शुरुआत ही, अ, जो है अभी हो रही थी। मिडिवल पीरियड का तो स्टार्टिंग नहीं कह सकते, मगर तेरहवीं सदी का स्टार्टिंग हम लोग बिल्कुल कह सकते हैं। ठीक है, तो ये कुछ यहाँ टेक्निकल बातें थी। इसे सैंड बॉक्स टेक्निक कहते हैं। तीन चीज़ों का मिश्रण, आई मीन चार चीज़ों का मिश्रण। सबसे प्रथम mixture of sand, lime, jaggery and black myrobalan fruit. ठीक है, और वो यहाँ फाउंडेशन के पिट में डाले जाएँगे, पिट उससे पूरा का पूरा भरा जाएगा। तो ये बात रही सैंड बॉक्स टेक्निक की। तो यहाँ ये जो रुद्रेश्वर मंदिर का मुद्दा है वो खत्म होता है। दूसरा जो मुद्दा है वो आज का है draft Emigration Bill, यानी कि जो यहाँ से बाहर जाने वाले लोग हैं, दो तरह की चीजें होती है। देखिए ग्लोबलाइजेशन के माहौल में एक होता है इमिग्रेशन, एक होता है एमिग्रेशन। इमिग्रेशन यानी कि कोई व्यक्ति आपके देश आए बाहर से, चाहे वो काम करने के लिए आए, चाहे वो कोई भी उद्देश्य से आए। और एमिग्रेशन होता है कि जब आपके देश का कोई व्यक्ति या को, अगर आप कह लीजिए आप बाहर जा रहे हैं दूसरे देश में काम के लिए, तो उसे एमिग्रेशन कहते हैं। तो ये लॉ मात्र और मात्र यहाँ से जो बाहर जाने वाले लोग हैं उनके साथ जुड़ा हुआ है। देखिए ये इमिग्रेशन है यानी कि गोइंग आउट, एंड, uh, जो इमिग्रेशन है ये एमिग्रेशन है जो बाहर जाता है और इमिग्रेशन है जो अंदर आता है। अगर इसके एग्जाम रिलेवेंस की बात करें तो the whole topic is relevant with GS paper 2, इसमें गवर्नेंस।
क्योंकि अपने आप में it is a piece of legislation, यह एक कानून है और कैसे वर्क करता है, कैसे कानून इम्प्लाई होता है, क्या उसके, अ, जो है इम्प्लीमेंटेशन के जो टेक्टिक्स है, वो सारी चीज़ें हम लोग यहाँ गवर्नेंस में देख सकते हैं। सेम हम लोग ये पूरा मुद्दा ये चार बिंदुओं के तहत समझेंगे। सबसे प्रथम वाई न्यूज़ देखेंगे, की पॉइंट्स यानी कि जो कुछ प्रमुख बिंदु है उसको देखेंगे, main features of the bill को समझने का प्रयास करेंगे और आखिरी में सिग्निफिकेंस और इश्यूज विथ बिल देखेंगे, यानी कि इसका महत्व क्या है और इसके सामने इस बिल को लेकर क्या क्या चुनौतियाँ हैं इत्यादि चीजें समझेंगे। वाई न्यूज से शुरू करेंगे हमारी चर्चा। तीन बिंदु देखने हैं। सबसे प्रथम कहता है कि in early June Ministry of External Affairs invited suggestions from public for immigration bill 2021। अभी तो ड्राफ्ट है, ठीक है, पार्लियामेंट में इंट्रोड्यूस भी नहीं हुआ, तो इसके पहले मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने सामान्य जनता की राय मांगी, उनके सुझाव मांगे कि यह ड्राफ्ट Emigration Bill को लेकर आप क्या सुझाव दे सकते हो। दूसरा, bill could not bill could introduce, I am sorry, at any time in parliament. Yes, अब पार्लियामेंट की, पार्लियामेंट में प्रवेश की कगार पर यह कानून जो है वो खड़ा है, या आप कह लीजिए कि ये जो बिल है वो यहाँ खड़ा है। तीसरा बिंदु कहता है कि bill presents a long overdue opportunity to reform recruitment process for nationals seeking employment abroad. Yes, कई सालों से ये मांग चल रही थी, क्योंकि आज दिन, आज जो Emigration एक्ट 1983 जो आज ऑपरेशन में है वो अपने आप में आउटडेटेड होता जा रहा है, उसकी जो प्रोविजन है वो थोड़ी रिजिड होती जा रही है, समय के साथ अनुकूलन की स्थापना जो है वो नहीं हो रही है। तो यहाँ इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए ये एक नया बिल काफ़ी समय की लंबी मांग था, वो अब जाके मुझे लगता है कि, अ, जो है वो परिपूर्ण होगी जब पार्लियामेंट में ये बिल इंट्रोड्यूस होगा, इसके ऊपर अच्छी खासी हेल्दी चर्चा होगी, फिर बाद में बिल के ऊपर वोटिंग होगा, बिल पारित होगा दोनों सदनों में, सदनों में से, फिर बाद में प्रेसिडेंट का एसेंट मिलेगा। तो ये अपने आप में एक ऐसी अपॉर्चुनिटी थी या एक ऐसी अपॉर्चुनिटी है जो काफ़ी दिनों से, काफ़ी समय से, काफ़ी बरसों से एकदम पेंडिंग रही है, ठीक है। तो ये यहाँ से ये जो एमिग्रेशन की बात है वो आई। सबसे प्रथम बिंदु इसमें वाई न्यूज, न्यूज का देखें तो suggestions are invited from public, public input is invited for draft of, uh, Emigration Bill 2021। फिर दूसरा बिंदु देखें तो हमें कुछ महत्वपूर्ण बिंदु देखने हैं इस मुद्दे के साथ जुड़े हुए हैं, जिसमें सर्वप्रथम labour migration governed by Emigration Act 1983। आज दिन तक आज जो लेबर माइग्रेशन हो रहा है, काफ़ी लोग अलग-अलग देशों में जाते हैं और भारत तो इनमें अव्वल है, क्योंकि जो कुछ पिछले सालों में जो रिपोर्ट्स आ रही है, जो स्टडीज़ हो रहे हैं, उनके द्वारा कहा जा रहा है कि नंबर ऑफ माइग्रेंट सबसे ज़्यादा अगर किसी देश के जो है तो वो है भारत के। जो फॉरेन रेमिटेंस अगर किसी देश को सबसे ज़्यादा मिल रहा है तो वो है भारत को, ठीक है। तो यहाँ भारत का जो वॉल्यूम है माइग्रेशन का वो बहुत ही ज़्यादा है और उसमें भी एमिग्रेशन का जो वॉल्यूम है वो काफ़ी ज़्यादा है। तो labour migration is governed by Emigration act 1983 prelim में इस प्रकार का प्रश्न पूछा जा सकता है। दूसरा बिंदु देखें तो new bill envisages comprehensive emigration management. Yes, जो न्यू बिल है वो कल्पना करता है जो एमिग्रेशन मैनेजमेंट है जो आज बहुत ही अच्छी तरीके से नहीं हो रहा है, वो उसका जो अप्रोच है वो कॉम्प्रिहेंसिव बनाने की बात है, यानी कि संपूर्ण। जो कोई भी चीज़ है जो इस बिल में नहीं है या इस कानून में नहीं है, वो सारी चीज़ें यहाँ दाखिल की गई है। सारी चीज़ों के लिए अलग अलग प्रावधान बनाए गए हैं। तो एक प्रकार से कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच की बात ये नया बिल करता है। तीसरा बिंदु देखें तो to institute regulatory mechanism governing overseas employment of Indian national. Yes, जो आज यह बिल है इसके द्वारा कोई ऐसा इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म क्रिएट नहीं किया गया, एस्टेब्लिश नहीं किया गया। तो ये भी एक इसका उद्देश्य है कि to establish an institutional mechanism, या आप कह सकते हैं कि एक प्रकार का, एक प्रकार की संस्थाकीय प्रक्रिया जिसके द्वारा जो बाहर जो लोग हैं जो हमारे काम कर रहे हैं उनके ऊपर रोजगारी नियंत्रण जो है वो सरकार के द्वारा रखा जाए, या मात्र नियंत्रण ही नहीं मगर अगर उनके कोई ग्रीवेंस है, उनकी कोई शिकायत है, फरियाद है, तो उसका भी निकाल जो है वो यहाँ अच्छे तरीके से किया जाए। और चौथा बिंदु कहता है to establish framework for protection and promotion of welfare of emigrants. Yes, जिसका जिक्र मैंने किया, वेलफेयर कल्याण करना वो भी इस कानून का एक उद्देश्य है, साथ ही में उनको संरक्षित करना ये भी इस कानून का उद्देश्य है, क्योंकि आमतौर पे जो लेबर क्लास है जो वे बाहर जाते हैं तो उनके साथ अत्याचार किए जाते हैं, ठीक है। जो रिक्रूटर्स है उनके द्वारा, जो, जो मैन पावर एजेंसीज है जो रिक्रूटमेंट का कार्य करती है उनके द्वारा इन छोटे वर्गों के लोगों के ऊपर बहुत ही अत्याचार किए जाते हैं। तो इन सारी चीज़ों से भी ये बिल जो है वो इनको बचाएगा। मगर यहाँ जैसे हम लोग देख रहे हैं इतना अच्छा ये बिल नहीं है, कुछ प्रावधान इसमें कुछ ऐसे है जो कि ड्रैकोनियन है अपने आप में, अपने आप में जो लेबर्स है उनके राइट्स, उनके अधिकार का हनन किया जाता है, ठीक है। तो पक्ष प्रतिपक्ष दोनों चीजें हैं जो इस बिल के साथ हम लोग देखेंगे। फिर आगे देखें तो अगर बिल की बात करें की फीचर्स की, so two points. First of all, a draft proposes three tier institutional framework. Three tier institutional framework यानी कि तीन स्तरीय, जिनमें सबसे ऊपर रहेगी एमईए, फिर एक स्तर रहेगा, फिर नीचे जो है तीसरा स्तर रहेगा, जिनमें यहाँ दूसरे स्तर पर ब्यूरो ऑफ एमिग्रेशन कार्य करेगा, और तीसरे स्तर पर जो नोडल एजेंसीज है अलग-अलग राज्यों की एंड केंद्र शासित प्रदेशों की, उनके द्वारा कार्य किया जाएगा। So this will be working as a three tier mechanism. At top it will be headed by Ministry of External Affairs and Ministry of External Affairs is nodal ministry for it too. दूसरे बिंदु पर ब्यूरो, ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के द्वारा कार्य किया जाएगा और तीसरे बिंदु पर रिस्पेक्टिव स्टेट व यूटीज की जो नोडल एजेंसीज है जो कि इमिग्रेशन का कार्य देखती है उनके द्वारा ये कार्य किया जाएगा। ऐसा यहाँ बिल में एक, जो है एक बिल में कल्पना की गई है। फिर आगे देखें तो this could allow vertical policy coherence on emigration matters. Yes, जो आज दिन तक इमिग्रेशन मैटर्स बहुत ही पेंडिंग रहते थे, ट्रांसपेरेंट नहीं थे, मैकेनिज्म फ्लोज थे, वो सारी चीज़ें अब, अब इन, इसमें से निकल जाएंगी और मात्र और मात्र एक वर्टिकल पॉलिसी जो है कोहरेंस वो देखने को मिलेगा, जो अपने आप में एमिग्रेशन के लिए फ़ायदेमंद है और उनकी शिकायत वो उनके संरक्षण के लिए भी फ़ायदेमंद है। तो यही चीज़ें हैं जो कि इस बिल के जो है की फीचर्स में हम लोग कह सकते हैं। फिर आगे देखें तो हमें सिग्निफिकेंस इश्यूज देखने हैं इस कानून के साथ संबंधी। छह बिंदु है, जो पहले तीन बिंदु है वो अपने आप में सिग्निफिकेंस की बात करते हैं, number one, number two and number three. और जो अन्य तीन है वो अपने आप में इश्यूज की बात करते हैं। समझेंगे दोनों पक्षों को। सबसे प्रथम बात की जाए तो updated law for emigration as there is a shift in quantum, nature, pattern of emigration etcetera etcetera, जिसका जिक्र मैंने किया कि अगर पिछले कुछ सालों के आंकड़े देखें तो हमारा जो एमिग्रेशन है उसका पैटर्न भी उसकी बदली है, उसका स्वभाव भी बदला है, वो उसका क्वांटम क्वांटिटी भी बदली है और साथ ही में उसकी डायरेक्शन दिशा भी बदली है। बीस वर्ष पहले जो भारतीय यूएस जाना पसंद करते थे वो आज यूएस जाना के बजाय अन्य देशों में जाना पसंद कर रहे हैं। तो ये एक प्रकार की डायरेक्शन है, ठीक है। तो यहाँ सारी चीज़ों में फेरफार हुआ है, तो यहाँ नया लॉ एक समय की मांग है, वो अपने आप में एक बहुत ही ऑब्वियस बात है। उसके बाद देखें दूसरा बिंदु तो government's attitude towards international migrants have change over time. Yes, government का जो एटीट्यूड था, गवर्नमेंट का जो अप्रोच था, उसमें भी फेरफार देखने को मिला है, क्योंकि 1970 के दशक में जो एनआरआईज थे उनको नॉन रिक्वायरिंग इंडियंस कहते थे, नॉट नॉन रिटर्निंग इंडियंस, क्योंकि अपने आप में तब ब्रेन ड्रेन जो था वो एक वास्तविक समस्या थी, ब्रेन ड्रेन, क्योंकि अधिकांश जो अभ्यर्थी थे, जो ब्राइट अभ्यर्थी थे, वे बाहर जाते थे और वहीं सेट होते थे, तो उनका जो इंटेलेक्चुअल गुण था उसका लाभ भारत को नहीं मिलता था मगर अन्य देश को मिलता था। तो यहाँ ब्रेन ड्रेन की समस्या तब वास्तविक थी, मगर आज समय जो है वो बदला है, तो धीरे-धीरे गवर्नमेंट का एटीट्यूड भी बदला है, गवर्नमेंट भी समावेशी अप्रोच दाखिल कर रही है, इंक्लूसिव अप्रोच दाखिल कर रही है। और तीसरा बिंदु सिग्निफिकेंस का कहता है कि proposed bill with its thrust on strengthening the institutional framework for emigration management. Yes, तो इंस्टीट्यूशनल फ्रेमवर्क जो आज भारत में लगभग लगभग पैरालिसिस है, उसको फिर से सजीवन करने का और उसको फिर से कार्यशील बनाने का यहाँ काम इस कानून के द्वारा किया जाएगा, संभवतः ऐसा लगता है। ये बात रही सिग्निफिकेंस की, इंपॉर्टेंस की। अब अगर इश्यू की बात करें तो काफ़ी सारे इश्यूज है वैसे तो इस कानून के साथ, मगर कुछ महत्वपूर्ण इनमें से देखें तो प्रथम कहता है कि not much focus on white collared immigrants. Yes, the bill only focuses blue and black colored jobs. Blue and दूसरा बिंदु कहता है कि bill permits manpower agencies to charge worker fees and other charges. Yes, ये एक बहुत ही आप कह सकते हैं कि एक हानिकारक प्रावधान है इस कानून का, जो अपने आप में जो रिक्रूटर्स है और जो मैन पावर एजेंसीज है उनको सत्ता देती है कि वे वर्कर के पास से सर्विस फी ले, रिक्रूटमेंट चार्जेस ले, जो वीज़ा के लिए खर्चा हो रहा है वो ले, मेडिकल एग्जामिनेशंस ले, ट्रैवलिंग ले, ठीक है। मगर जो 83 का लॉ जो आज कार्यशील है उसमें ये सारी चीज़ें एम्प्लॉयर के ऊपर नहीं है, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी एम्प्लॉयर की होनी चाहिए जो यहाँ से निकाल दिया है। तो ये अपने आप में वर्कर्स का एक्सप्लोइटेशन करेगा, वर्कर्स और उनके फैमिली को वल्नरेबल परिस्थिति में लाकर खड़ा कर देगा, ये एक संभावना है। और तीसरा बिंदु कहता है कि bill permits government to punish workers by cancelling और suspending passports and imposing penalty as well. Yes, अगर नए बिल के कोई प्रावधान किसी भी वर्कर के द्वारा कंप्लाई नहीं किए गए, परिपूर्ण नहीं किए गए, तो ऐसे में गवर्नमेंट को सत्ता है कि वो किसी भी वर्कर का पासपोर्ट सस्पेंड करे या उसे कैंसिल कर दे, साथ ही में उसके ऊपर पेनल्टी भी जो है रखे। Recruiters and public officials may misuse this provision. Yes, यहाँ से ये एक संकट उत्पन्न होता है कि ऐसे में जो एजेंसीज है, जो मैन पावर एजेंसीज है, रिक्रूटिंग एजेंसीज है, वो पब्लिक ऑफिशियल्स है यानी कि ब्यूरोक्रेट्स है, उनके द्वारा ये प्रावधान का भरपूर दुरुपयोग हो सकता है और इससे जो अत्याचार होगा, जो शोषण होगा, वो बहुत ही मध्यम वर्गीय लोगों का होगा, लेबर वर्गों का होगा। तो ये अपने आप में इस कानून के कुछ ड्रैकोनियन प्रावधान है, ठीक है। तो ये बात रही इश्यूज की, जो है जो हानिकारक है भारत के लिए, और यहाँ ये इंपॉर्टेंस की बात रही कि कैसे ये कानून अपने आप में महत्वपूर्ण साबित हो सकता है भारत के लिए। प्लस अगर इमिग्रेशन एक्ट देखें जो आज कार्यशील है, ठीक है, तो इसके भी कुछ बिंदु है, वन बाय वन देखेंगे। सबसे प्रथम बात करता है कि it sets up mechanism for hiring through government certified recruitment agencies, चाहे वो पर्सनल हो चाहे वो ग्रुप हो, ठीक है। तो ये एक प्रकार का मैकेनिज्म है जो अपने आप में फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज को कम करेगा, क्योंकि आमतौर पर हम लोग देखते हैं कि भाई कोई व्यक्ति ने किसी व्यक्ति को बाहर जाने की लालच दिखाई और कुछ पैसे लेकर वो फरार हो गया, ठीक है। तो ऐसे फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज से बचने के लिए यह एक गवर्नमेंट वेरीफाइड या सर्टिफाइड एजेंसीज को यहाँ जन्म देगा, एस्टेब्लिश करेगा, जिसके तहत जो कोई लेबर है वो जाएगा और जो है अपनी जो प्रोसेस है वो करवाएगा ताकि फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज कम हो। दूसरा बिंदु देखें तो establish government review of worker travel and employment documents. Yes, ये एक प्रकार से गवर्नमेंट के लिए एक डेटाबेस भी क्रिएट करेगा या कर रहा है, जिसके तहत वर्कर की जो ट्रैवल हिस्ट्री है वो भी देखी जाएगी और उसका जो एम्प्लॉयमेंट जो डॉक्यूमेंट है वो भी वहाँ रह सकेंगे और उसे इमिग्रेशन क्लियरेंस कहते हैं, ठीक है। तो आमतौर पे जो लेबर्स है उनके लिए ये इमिग्रेशन क्लियरेंस ज़रूरी है। ठीक है, और जो एम्प्लॉयमेंट डॉक्यूमेंट्स है वो एम्प्लॉयर के द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं आमतौर पे लेबर्स को। उसके बाद बिंदु देखें तो setup cap on service fees. Yes, ये लॉ जो है वो सर्विस फीस के ऊपर एक प्रकार की कैप सेट करता है, यानी कि लिमिट, सीलिंग भी हम लोग इसे कह सकते हैं। ठीक है, तो ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, फायदाकारक है लेबर्स को, क्योंकि यहाँ किसी भी केस में, किसी भी मामले में जो लेबर, जो लेबर रिक्रूटर्स है, जो रिक्रूटिंग एजेंसीज है, वो इस कैप से ज़्यादा सर्विस चार्ज नहीं ले सकेंगे। वो कैप को यहाँ इस नए कानून ड्राफ्ट में हटाया गया है। उसके बाद it also outlines obligations for recruitment recruiting agency. Yes, it also outlines, यानी कि यहाँ एक प्रकार से जो रिक्रूटिंग एजेंसी है उनको एक जवाबदेही दे गई है, उनको एक जिम्मेदारी दे गई है, दी, जो है दे दी गई है कि भाई उनको जो लेबरर्स है जिनको वे ले जा रहे हैं उनका ध्यान रखना पड़ेगा। In any case they will be questioned. ठीक है, तो यहाँ इस प्रकार से ये लॉ जो है वो बहुत ही प्रोटेक्टिव था, मगर ये जो नया लॉ है इसमें कुछ प्रावधान ऐसे हैं, वैसे ये प्रोग्रेसिव लॉ है नया लॉ, मगर कुछ प्रावधान ऐसे हैं जो अपने आप में हानिकारक साबित हो सकते हैं। तो ये सारी चर्चा जो थी वो थी Emigration Bill के बारे में, जो ड्राफ्ट है और पार्लियामेंट में किसी भी समय टेबल हो सकता है। अब तीसरा बिंदु है यहाँ आज के इस चर्चा का, जिसके तहत Himachal Pradesh की ट्रेजेडी देखनी है। जैसे आपने अखबारों में, मीडिया रिपोर्ट्स में देखा होगा कि कैसे यह किन्नौर जिले का जो ये पुल है वो कैसे धराशायी हो गया, जो माचिस का जो बक्सा होता है वो कैसे जो है उसे हम कैसे हाथ से कुचल सकते हैं, कुछ इस तरह कुदरत ने, प्रकृति ने जो मानव सृजित ये पुल था उसे कुचल के रख दिया है। देखेंगे इसके क्या रिपरकशन है, इसके क्या कारण है। मगर जैसे हम लोग देखते आए हैं इसी मोडस ऑपरेंडी से यह तीन बिंदु देखेंगे और ये पूरा जो सब्जेक्ट है, पूरा विषय है उसको समझने का प्रयास करेंगे, जिसके तहत सबसे प्रथम वही न्यूज़ देखना है, फिर प्रमुख बिंदु और बाद में जो ह्यूमन इंड्यूस्ड Ecologicalimbalance है, जो पारिस्थितिक असंतुलनता है, उसको भी हम लोग यहाँ देखने का प्रयास करेंगे। देखेंगे one by one why news से। सबसे प्रथम tragic death of nine tourist by landslide in Kinnaur district, Himachal Pradesh. उसके बाद जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी हैवी रेनफॉल्स हुए और उसके द्वारा जो मल्टीपल लैंडस्लाइड्स हुए, मल्टीपल एवलांच हुए, पूरा जो विस्तार है वो फ्लडेड हो गया, इंक्लूडिंग धर्मशाला। ठीक है, तो यहाँ इन दो चीज़ों से आज ये मुद्दा जो है वो हमारे सामने है। अब देखेंगे आगे इसके प्रमुख बिंदु। देखिए, सबसे प्रथम बिंदु देखें तो Himachal Pradesh जो है वो अपना हिमालयन नॉर्दर्न स्टेट है। ठीक है, उत्तरीय है वो हिमालय का एक राज्य है। Landslide destroyed bridge in Kinnaur Bastari area. देखिए यह हिमाचल पूरा इंडिया है और इसमें ये Himachal Pradesh का मैप है और Himachal Pradesh में भी जो डार्क ब्लू कलर्ड है ये किन्नौर है। ठीक है, यहाँ, यहाँ से सतलज नदी जो है वो कुछ इस तरह बहती है और यहाँ पूरा बस्तरी एरिया है। ठीक है, तो ठीक इसी जगह यह हादसा हुआ था जिनमें काफी सारे ट्रैवलर्स की मौत हो गई थी।
अगर किन्नौर को देखें तो it is one of the 12 administrative districts of state. Yes, Himachal में कुल 12 डिस्ट्रिक्ट है जिनमें से एक जो है वो किन्नौर है। Kinnaur is further divided into 3 administrative zones, namely Poh, Kalpa and Nichar, and 6 tehsils as well. District headquarter की बात करें तो it is situated at Reckong Peo and the district is second least populous district after Lahaul and Spiti. ठीक है, तो ये कुछ इसके तथ्य थे जो हमें कहीं पर भी मिल सकते हैं, मगर यहाँ इस सब्जेक्ट के साथ इसको देखें अगर तो हम लोग रिलेट कर सकते हैं, चीज़ों को याद रख सकते हैं और समझ सकते हैं। तो ये बात रही इसके ज्योग्राफिकल लोकेशन की, साथ ही में Himachal Pradesh में किन्नौर की, जो, किन्नौर का जो स्थान है उसकी। फिर आगे देखें तो Kinnaur is at the centre of the development. Yes, किस प्रकार का डेवलपमेंट? 2018-19 में पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी ने ये नोट किया था, इस बात की नोंद ली थी कि भाई जो Himachal Pradesh है इसमें काफ़ी सक्षमता है, it's a very potential state, और Himachal Pradesh को अगले वर्षों में उसका जो पोटेंशियल है उसका यूज करना पड़ेगा। इसका पोटेंशियल कहाँ है तो एक तो है रिन्यूएबल एनर्जी में, एंड रिन्यूएबल एनर्जी में भी हाइड्रो पावर। हाइड्रो पावर के लिए हमें चेक डैम्स बनाने पड़ेंगे, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी करनी पड़ेगी। ठीक है, तो यह सारी चीज़ें जो है जो आज हिमाचल में बहुत ही तेज़ी से बढ़ रही है, बहुत ही तेज़ी से, तो इसके सेंटर में जो है वो किन्नौर है, क्योंकि हिमाचल में अपने आप में किन्नौर में डेवलपमेंट जो है उसका रेट, उसका दर थोड़ा ज़्यादा है अन्य जिलों की दृष्टि से। देखिए यहाँ कहा क्या कहा गया है, in 2018-19 parliamentary standing committee noted state should double its existing harnessed hydro power potential of 10,547, which means they need to do 20,000 plus in next coming years. They should increase number of check dams, they should increase number of bridges, water tunnels, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा जो नदी का बहाव है, जो पानी है, वो टनल के द्वारा उसे एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाया जाए, और ये लगभग लगभग 72% डाइवर्ट करने की बात है। ठीक है, तो ये अपने आप में डेवलपमेंट तो हो रहा है, मगर at the cost of ecologicalimbalance हो रहा है। यहाँ से ecologicalimbalance जो है उसका खतरा अब इस राज्य समेत तो पूरे भारत व भारत के समेत पूरे विश्व के ऊपर आज मंडरा रहा है। और जो आखिरी बिंदु है वो कहता है कि states probably entering in phase of irreversible decline due to loss of ecology. Yes, यहाँ स्टेट्स लिखा गया है, वैसे बात हम लोग Himachal Pradesh ही कर रहे हैं, मगर यहाँ स्टेट्स लिखा गया है क्योंकि न, न मात्र Himachal Pradesh ही इससे प्रभावित है, मगर हिमाचल के साथ चाहे उत्तराखंड की बात करें, चाहे जम्मू एंड कश्मीर की बात करें, नॉर्थ ईस्ट के कोई भी राज्य की बात करें, सिक्किम की बात करें, ये सारे जो राज्य है वो समान समस्या का सामना कर रहे हैं और वो है Ecologicalimbalance की। Ecologicalimbalance होता है डिफॉरेस्टेशन से, एक्सेसिव डेवलपमेंट से, जो हम लोग बांध बांधते हैं, चेक डैम्स बांधते हैं, हाइड्रो और जो प्रोजेक्ट्स है उससे काफ़ी ज़्यादा Ecologicalimbalance उत्पन्न होता है और हम लोग वो कर ही रहे हैं। तो यहाँ कहा गया है, बहुत ही गंभीर बात कही गई है कि they are entering in a phase of irreversible decline, यानी कि जो नुकसान आज इकोलॉजी का हो रहा है वो फिर से हम लोग भरपाई नहीं कर पाएंगे, वी कैन नॉट कंपेंसेट। ठीक है, तो ये इरिवर्सिबल लॉस है, नॉट ए रिवर्सिबल लॉस। तो ये भी एक अपने आप में यहाँ बहुत ही गंभीर बात है। तो ये बात रही कुछ प्रमुख बिंदु की। अब आगे देखें तो हमें देखना है कि ये जो human, human induced ecological balance होता है वो क्या होता है, जिसके लिए एक स्मार्ट आर्ट हमारे सामने है जिसके तहत कुछ बिंदु देखेंगे। सबसे प्रथम शुरू करेंगे पॉपुलेशन से। देखिए पॉपुलेशन, ठीक है, जो मानव के द्वारा किया जाता है और इससे Ecologicalimbalance उत्पन्न होता है, पारिस्थितिक असंतुलनता उत्पन्न होती है और ये पॉल्यूशन तकरीबन फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन शुरू हुआ है। भारत का फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन नहीं, आपको समझना है, मैं विश्व के स्तर पर बात कर रहा हूं। जो विश्व का फर्स्ट इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन जो यूरोप से शुरू हुआ, यहां से पॉल्यूशन की शुरुआत भारी मात्रा में हुई और आज तो हम लोग बात ही नहीं कर सकते, इतनी मात्रा में प्रदूषण जो है वो होता है और तरह तरह का होता है, चाहे वो ध्वनि हो, चाहे वो, अ, जो है वायु प्रदूषण हो या भूमि प्रदूषण हो, कोई भी हो। फिर दूसरा बिंदु कहता है क्लाइमेट चेंज, यस, जलवायु परिवर्तन जो आज वास्तविकता है और कई सारे छोटे-छोटे जो द्वीप देश है, जो द्वीप राष्ट्र है, वो इसके रिपरकशन से आज पीड़ित है। ठीक है, जैसे मालदीव्स की बात कर लीजिए, जैसे सेशल्स की बात कर लीजिए, वे लोग प्रतिवर्ष काफ़ी, अ, जो उनका जो लैंड है वो सबमर्ज होता देख रहे हैं और एक दिन हो सकता है कि इस क्लाइमेट चेंज की वजह से सारा जो, अ, बर्फ है जो आज ग्लेशियर में जमा है वो सारा पिघल जाएगा, सारा आएगा, अ, समुद्र में और समुद्र का जो स्तर है पानी का वो बढ़ेगा, तो जो ऐसे ऐसे छोटे द्वीप है वो सारे डूब जाएंगे। तो ये अपने आप में एक बहुत ही गंभीर समस्या है। पॉल्यूशन से क्लाइमेट चेंज हुआ है। फिर आगे देखें तो न्यूक्लियर डिजास्टर पॉसिबिलिटी, यस, आज हम लोग अणुयुग में जी रहे हैं और किसी के पास भी, किसी छोटे देश के पास भी या को-, किसी भी, अ, प्रकार के आक्रामक देश के पास न्यूक्लियर वेपन्स होना वो आज आश्चर्य नहीं है, सारी दुनिया जानती है, सबको पता है। तो यहाँ इनसे जो डिजास्टर हो सकता है वो भी एक संभावना है जो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा प्रमाण में पॉल्यूशन उत्पन्न करेगा, Ecologicalimbalance उत्पन्न करेगा। फिर उसके बाद देखें तो प्रोबेबली ग्लोबल वार्मिंग है। यस, ग्लोबल वार्मिंग जिसे भूमंडल की उष्मीकरण कहते हैं। पॉल्यूशन से क्लाइमेट चेंज होता है, ग्लोबल वार्मिंग भी होता है, क्योंकि अपने आप में जो विश्व का तापमान है, जो एवरेज तापमान है, औसत तापमान है, वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है। और पेरिस क्लाइमेट के तहत हम वो तापमान को प्री इंडस्ट्रियल लेवल तक लाने के लिए कटिबद्ध है, मगर यहाँ कलेक्टिव एफर्ट्स की ज़रूरत है। एक देश एक खंड कुछ नहीं कर सकता, मगर हमें साथ में मिलकर हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को कम करके ग्लोबल वार्मिंग से हमें बाहर निकलना पड़ेगा। ये भी एक आज वास्तविकता है। और प्री इंडस्ट्रियल लेवल से ऐसा कहा जा रहा है कि तकरीबन डेढ़ सेल्सियस, डेढ़ डिग्री सेल्सियस तापमान जो है वो आज औसत बढ़ गया है। वो दो हो सकता है और दो के बाद तो फिर पूरा डिस्ट्रक्शन ही डिस्ट्रक्शन है। फिर उसके बाद देखें तो ऑयल स्पिल, यस, जो क्रूड ऑयल जो आज हमारा मेन चीफ सोर्स है एनर्जी का, वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसपोर्ट किया जाता है और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन होता है वो सी वेज से होता है। तो यहाँ देखिए आप ऑयल स्पिल, ये जहाज है और जहाज से कितना तेल जो है वो समुद्र में गिरा हुआ है। तो ये समुद्र की जो इकोलॉजी बैलेंस है, इकोलॉजिकल, उसे ये विनाश कर रहा है। और ऐसे ऑयल स्पिल्स तो वर्ष में कई बार होते हैं, कई बार, ठीक है। तो यहाँ ये भी एक अपने आप में दुर्भाग्यपूर्ण है। फिर उसके बाद देखें तो लैंड डिग्रेडेशन एंड डेजर्टिफिकेशन, ये भी एक अहम मुद्दा है, क्योंकि मनुष्य डेवलपमेंट की चाह में वो भूल जाता है कि जो प्रकृति ने दी हुई चीज़ें हैं वो एक ही बार मिलेगी, अगर हम उसे विनाश कर देंगे, उसे तबाह कर देंगे तो वो वापस नहीं मिलेगी। तो हम लोग जंगलों को डिफॉरेस्ट कर रहे हैं, उसको तोड़ रहे हैं, उसका विनाश कर रहे हैं। तो अब देखिए यहाँ इससे लैंड डिग्रेड भी हो रही है, जो ज़मीन की क्वालिटी जो होनी चाहिए, गुणवत्ता, वो भी कम हो रही है, और यहाँ डेजर्टिफिकेशन भी हो रहा है, यानी कि जो रण है वो भी तेज़ी से आगे बढ़ रहे हैं, हम लोग उसे नहीं रोक पा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है वो अपने आप में एक प्रकार से कारण है Ecological imbalances के। अब आगे देखें तो acid rain, yes, due to excessive industrial pollution, ठीक है, एसिड रेन होता है जो मनुष्य तो मनुष्य को तो हानि करता ही है, मगर साथ में जो वनस्पति है, जो वेजिटेशन है, उसको भी हानि करता है। और देखिए आप वेजिटेशन कितने बिखरे गए हैं, ठीक है, जो ग्रीन हरे भरे होना चाहिए वो आज मात्र और मात्र लकड़ी ही यहाँ खड़ी है जो हमें दृश्यमान है। तो ये अपने आप में Ecological Imbalance है, इकोलॉजिकल सेंसिटिविटी है। उसके बाद waste problem, yes, plastic waste, biomedical waste और कई प्रकार के वेस्ट जो अपने आप में मनुष्य के लिए एक सरदर्द बन गए हैं। अगर हमने वेस्ट कंट्रोल नहीं किया, वेस्ट को प्रॉपरली प्रॉपरली डिस्पोज नहीं किया, तो वो आगे चलकर हमारे लिए ही खतरा साबित हो सकते हैं। साथ ही में यहाँ वेस्ट डिस्पोज में भी टेक्निकली डिस्पोजिंग, डिस्पोजिंग करना ज़रूरी है, क्योंकि जो आज टेक्निक हम लोग यूज़ कर रहे हैं to dump in the ground, बहुत ही प्रेशर करके उसको जो खड्डा किया होता है उसमें उसे दबा देते हैं, तो वो जो आजू बाजू की ज़मीन है उसकी गुणवत्ता कम हो रही है, वहाँ लैंड डिग्रेडेशन हो रहा है, तो ये भी हमें देखना है। तो ये सारे बिंदु अपने आप में वैसे तो इंटरकनेक्टेड है, मगर सारे के सारे Ecological imbalances के कारण है। और उसके बाद देखें तो ओजोन डिप्लीशन, यह भी प्रदूषण का, एयर पोल्यूशन का एक जो है बहुत ही खराब रिजल्ट है जो हम काफ़ी सालों से देख रहे हैं। ओजोन, हमें मालूम है कि ये हमें यूवी रेज से, जो सूर्य से जो किरणें आ रही है, जो अल्ट्रावायलेट किरणें आ रही है, जिसे पार जामली कहते हैं, उनसे बचाता है। और वे यूवी रेज से, यूवी रेज जो है वे कैंसर तक भी करते हैं। ठीक है, तो यहाँ ये आप देख रहे हैं ब्लू, ये ओजोन लेयर का गड्ढा है। ठीक है, जो अब धीरे धीरे फिर से भरपाई हो रहा है, मगर यहाँ अभी हमने आगे के दिनों में, आगे के वर्षों में, आगे के दशकों में अगर हमने ध्यान नहीं रखा तो ये गड्ढा जो है वो और ज़्यादा बन जाएगा, बड़ा, और हो सकता है कि एक दिन ओजोन ही गायब हो जाए। तो ऐसे समय में हमारे लिए सीधी धूप में रहना वो अपने आप में हानिकारक होगा, इनफैक्ट हम रह ही नहीं पाएंगे। ठीक है, तो ये ओजोन डिप्लीशन की बात है। तो कुल मिलाकर ये सारे कारक जो थे वे अपने आप में Ecological Imbalance के थे, जो मात्र और मात्र ह्यूमन इंड्यूस्ड है। यहाँ कहीं पर भी कुदरत नहीं है, कहीं पर भी प्रकृति नहीं है, मगर जो कुछ भी चीज़ें यहाँ जो हो रही है वो सारी मानव सर्जित ही है, ह्यूमन इंड्यूसमेंट से ही हो रही है। तो यही चीज़ें थी जो आज हमें देखनी थी। I hope you enjoy the lecture. आपको अगर इस लेक्चर इस नए अवतार में देखकर आपको अगर मज़ा आ रहा है तो आप ग्रोथमाउंट UPSC के साथ जुड़े। जनरल स्टडीज़ की जो तैयारी है वो यहाँ हम लोग बहुत ही अच्छी तरीके से करेंगे, साथ ही में अलग-अलग स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट्स को भी देखेंगे और उनका भी एक विस्तार से अध्ययन करने का प्रयास करेंगे। सो, आज इतना ही, हम लोग मिलेंगे अगले दिन। आप आपके ग्रुप में आपके फ्रेंड्स को हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, सजेस्ट कीजिए और उनको भी सिविल सर्विसेज की प्रिपरेशन के डायरेक्शन के तहत लाइए, हम साथ में तैयारी करेंगे। तो आज इतना ही, हम लोग मिलेंगे अगले दिन अगले संपादकीय संशोधन के ऐसे ही लेक्चर में। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, देखते रहिए ग्रोथमाउंट UPSC.